हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूं कि जो यह बार बार खबर निकल के आ रही है कि आंगनबाड़ी केंद्रों को विद्यालय परिसर में जो है कि स्थानांतरित करने का आदेश आ गया है। आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि विद्यालय से टैग किया जाएगा, आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि विद्यालय से जोड़ दिया जाएगा। इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगी कि किन आंगनबाड़ी केंद्रों को जोड़ा जाएगा और आंगनबाड़ी केंद्रों को विद्यालय में जोड़ने से क्या नफ़ा होगा, क्या नुकसान होगा, सभी बातें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और अपने आंगनबाड़ी के व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें ताकि हमारे साथ जो है और हमारी बहनें जुड़ सकें और जो भी यूज़फुल जानकारी होती है, जो भी ज़रूरी जानकारी होती है उनको भी मिले और आपको भी मिले और हम लोग मिल करके एक साथ काम कर सकें। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसे कि देखिए इसमें आप लोग विषय दिख रहा है, आंगनबाड़ी केंद्रों को विद्यालय परिसर में स्थानांतरित करने के संबंध में ICDS निदेशालय का पत्रांक जो है कि पैंतालीस सतासी दिनांक नौ नौ दो हज़ार बाईस एवं बत्तीस उनतीस दिनांक बीस छः दो हज़ार तेईस, यानी कि यह जो है कि बहुत पहले ही इसकी जो आदेश आ गई थी नौ नौ दो हज़ार बाईस को ही, ठीक है। और इसमें जो है कि तेज़ी से काम किया जा रहा है बीस छः दो हज़ार तेईस से। उपयुक्त विषय एवं प्रासंगिक पत्रों के संबंध में कहना है कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के आलोक में सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को अपने निकटतम विद्यालयों के परिसर में स्थानांतरित यानी कि संबंध किया जाना है। इस हेतु निम्नलिखित दिशा निर्देश है। देखिए आप लोग यहाँ पे दो पॉइंट दिख रहा है, एक पॉइंट दिख रहा है स्थानांतरित, दूसरा दिख रहा है संबंध, ठीक है। मैं दोनों आप लोगों को बताऊंगी स्थानांतरित किए जाने पर क्या होगा और उसे जो है कि टैग कर देने पर क्या होगा। देखिए, सर्वप्रथम किराए में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों को तत्पश्चात एवं अन्य सरकारी भवन में संचालित केंद्रों को निकटतम विद्यालय में स्थानांतरित किया जाए। यानी कि जिन आंगनबाड़ी केंद्रों का जो है कि अलग से किराया भुगतान किया जा रहा है या अन्य सरकारी भवन का मतलब आप लोग समझिए, जैसे कि एक ग्राम सभा में अन्य लोहिया भवन होता है, अन्य सामुदायिक भवन होता है, अन्य पंचायत भवन होता है, जिसे कि एक विशेष कार्य के लिए बनाया गया है। पंचायत भवन को जो है कि पंचायत के लिए बनाया गया है, सामुदायिक भवन को जो है कि समुदाय, गांव समुदाय में आप लोगों को भी पता होगा कि कुछ बर्तन रहते हैं, कुछ दरी चटाइयाँ रहती हैं, जिसे कि समुदाय के लोग इकट्ठा करके खरीदते हैं पैसा और उसे एकत्रित करके एक जगह पर रखा जा रहा है। जैसे कि उसमें आंगनबाड़ी केंद्र चलाने से क्या हो रहा है कि उन सभी सामानों को निकाल देना पड़ रहा है, इधर उधर रखना पड़ रहा है, जिस वजह से बहुत सारी झंझटें और समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इसे देखते हुए सरकार ने जो है कि इस प्रकार की विधि व्यवस्था की है कि जो किराए पे चल रहे हैं तो किराए अतिरिक्त किराया देना पड़ रहा है। जैसे कि जो भी आंगनबाड़ी केंद्र जो है कि किराए में संचालित है उसे एक हज़ार, दो हज़ार ऐसे करके प्रत्येक महीना अतिरिक्त व्यय सरकार पे पड़ रही है, जिस वजह से जो है कि उसे स्थानांतरित करने का आदेश दिया गया है।
तो इससे आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किन अब आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि स्थानांतरित करना है या टैग करना है, ठीक है। जिसमें आप लोग देख लिए कि मैंने बता दिया कि सर्वप्रथम किराए में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों को तत्पश्चात अन्य सरकारी भवन में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों को निकटतम विद्यालय में स्थानांतरित किया जाए। जो आंगनबाड़ी केंद्र अपने भवन में संचालित हैं उसे उसी भवन में संचालित करते हुए निकटतम विद्यालय से टैगिंग किया जाए। यानी कि जो आप लोगों को पता है कि टैगिंग किए जाने के बाद क्या होगा कि उस विद्यालय में जो है कि टीचर को गठित किया जाएगा, उस टीचर को जो है कि उस विद्यालय से संबंध कर दिया जाएगा, टैग कर दिया जाएगा कि वे सप्ताह में दो दिन, तीन दिन, चार दिन जैसा आदेश आता है उस प्रकार से जो वो आ करके वो बच्चों को पढ़ाएंगे। यानी कि आंगनबाड़ी सेविका को जो है कि जीरो साबित करके सरकारी विद्यालय के टीचर से बच्चों को पढ़वाया जाएगा। यदि अगर आप मेरी बात से सहमत हो तो हम सेविकाओं को भी एक एक्शन जरूर लेना चाहिए कि वो अपने विद्यालय के कक्षा एक के बच्चों को और हमारे आंगनबाड़ी केंद्र के तीन से छः वर्ष के बच्चों को यदि उनके में है क्षमता तो वो आकर के बच्चों का मुकाबला करा लें, उन्हें पढ़वा ले, लिखवा ले। इससे क्या होगा, इससे ऑटोमेटिक सरकार को समझ में आ जाएगा कि आंगनबाड़ी सेविका कितना मेहनत कर रही है, जो कि टीचर को बुला करके और आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को पढ़वाया जा रहा है। खैर वो तो सरकारी नियम है, इसमें हम लोग टिप्पा टिप्पणी करके भी क्या करेंगे। इसके बारे में जो है कि हमें अपने संघ में बात करनी चाहिए, अपने संघ को जागरूक करना चाहिए और साथ में जो है कि इसकी कोई मीटिंग करके इस पर बैठक करना चाहिए, ठीक है। जो आदेश है मैं आप लोगों को समझा दे रही हूँ। यदि स्वीकृत आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए अपना भवन नहीं है, विद्यालय में कमरा भी उपलब्ध नहीं है, ऐसी परिस्थिति में विद्यालय परिसर में आंगनबाड़ी केंद्र भवन निर्माण हेतु समुचित भूमि उपलब्ध है तो उसे चिन्हित कर प्रस्ताव उपलब्ध कराया जाए। यानी कि यदि वहाँ जगह नहीं है तो वहाँ पर बनेगा, फिलहाल में कुछ दिन जैसे चल रहा था वैसे ही चलेगा। इस पत्र के साथ संलग्न प्रपत्र में महिला पर्यवेक्षिका के द्वारा गहन सर्वे कराकर जिला स्तर पर परियोजना समेकित प्रतिवेदन निदेशालय को अविलंब उपलब्ध कराना सुनिश्चित किया जाए। स्थानांतरण कार्य की प्रगति की दैनिक समीक्षा निदेशालय स्तर पर अधोहस्ताक्षरी की अध्यक्षता में प्रत्येक दिवस को जो है कि अप्रवाहन, यानी कि आप लोग देखिए कि कार्य दिवस को इसमें कहा गया है कि पाँच बजे वीसी के माध्यम से दी जाएगी। यानी कि सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को अपने निकटतम विद्यालय में स्थानांतरित संबंध करने का कार्य अभियान चला करके 15 अगस्त 2023 तक इसे हर हाल में पूरा कर लेना है। यानी कि जो भी इसमें विधि व्यवस्था है, जहां विद्यालय में जगह नहीं है वहां जो है कि ज़मीन को चिन्हित करके और वहां की महिला पर्यवेक्षिका को जो है कि उसका दायरा लिखवा देना है। जो भी अन्य भवनों में चल रहा है और जो भी किराए में चल रहा है उसे विद्यालय में जोड़ देना है। जो सरकारी अपने स्वयं के आंगनबाड़ी केंद्र में चल रहा है, जो है कि अपना भवन जिसे कहा जाता है, अगर अपने भवन में चल रहा है तो विद्यालय से टीचर को जो है कि नामित किया जाएगा आंगनबाड़ी केंद्रों पर आकर के पढ़ाने के लिए। यानी कि कुल मिला जुला करके मैंने आप लोगों को स्पष्ट कर दिया है कि यह टैगिंग का क्या नियम है, किस प्रकार से जो है कि केंद्रों को स्थानांतरित किया जाएगा, किन केंद्रों को स्थानांतरित किया जाएगा और कैसे किया जाएगा। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आंगनबाड़ी के व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें।